साइबर सिटी में नई साल के आगमन पर सुरक्षा एवं ट्रैफिक विवस्था को सुचारू एवं चाक चौबंद करने के लिए गुरूगराम पुलिस ने बड़े स्तर पर पुलिस जवानों की तैनाती संभावित भीडभाड़ वाले जगों पर की है इसमें एमजी रोड साइबर सिटी गैलेरिया मार्केट और शहर के कुछ हिस्से साहित अन जगों पर तकरीबन दो हजार से ज़ादा जवानों की तैनाती की जाएगी यानि कि किसी भी तरह के हुरदंगीयों से निपटने के लिए ग्रूगराम पुलिस ने एक्शन प्लान पर काम करना शुरू कर दिया है ग्रूगराम पुलिस प्रवक्ता की माने तो शराबियों पर पुलिसिया नजर विशेष रहेगी एवं ऐसे में जो शराब पीकर गाड़ी चलाए पाए गए या हुर्दंग करते हुए पाए गए ऐसे सभी लोगों पर सक्त कानूनन कारवाई की जाएगी देखी नए साल को लेकर ट्रैफिक वस्ता और लॉइन ओर्डर की हमने अलग से ड्यूटियां लगाई है लग बग हमने अपनी 70 से 80 परसंट फोर्स को लगाया है और नए साल पे जो ड्रंकर ड्राइविंग के लिए हमने करेंगे उनके लिए भी स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा अलग लग जगां पर अलग लग नाकों पर लग बग 30 से 35 मिशिने हमारी डिप्लॉई हो रही के लग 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 चोटी पेट्रोलींग पार्टिया बनाई हैं जो भीडवाड बाले राखे हैं वेड़ वाले एरिया जैसे एम जी रोड है साइबर हाब है 39 की मार्केट और यह गलेडिया मार्केट है इन एरिया में पेट्रोलिंग करते रहें गे। सब्सक्राइब के तने करमचारी इस पूरे उसमें रहेंगे क्योंकि काफी हुड़दंग के मंदेगा है वो एक 31 दिसम्बर के लेकि हमारे पास ट्राफिक के तो लगबग 300 करमचारी ट्राफिक रूप चलाने के लिए हम लोग लगा रहे हैं और प्लस लॉण और के लिए हम म प्रॉपरली काम करने चाहिए अगर जरूरत होगी तो उनकी फूटेज वेरा हम यूज करेंगे और साथ में अंदर किसी के साथ भी मिस बहेव नहीं हो यह वह इंशूर